वहीराजधानी लखनव में ठाकुर गंज पुलिस ते एक मकान से 10 लाख रुपे से भी जादा की चोरी करने वाले चार शातिर चोरों को गिरफतार किया है बचादे की बीते तीन जुन को ठाकुर गंज के क्रिश्नवती कॉलोनी फरीदी पुर में चार चोरों ने शट्रिंग कारोवारी अब्दुल तौहीद के घर चोरी की वारदात को अंजाम दिया साथी सुने घर से लाखों की नगदी समेथ अनिकीमती सामान लेकर फरार हो गए इस घटना में ततकाल कारवाई करते हुए पुलिस ने श्यामतिवारी आशीश कौतम एकबाल समेथ अनूप सोनी को गिरफतार किया है तीश छे दो हजार चौवीस को शायंकाल स्री अब्दुन तवहीद जो फाकुर्दर कुछ फानान तरगर्ष वरिपीपुर्थ अस्तान के रहने वाले हैं यह अपने रिस्तिदार से मिलने अपना अपने धर में तावा बन करके गये थे उसी दौरान इनके धर में चोरी हुई लगबंग आठ लाक रुपए के जेवर और पचाहजार रुपए नगट चोरी हुआ इसकी सूचना उन्हों को चार तारी को प्राप्तु तब काल सुसंगत धाराओं में अभ्योग बंजिक्रित किया गया और परमपरागत तथा पहज्ञानिक उपरतत्या हैं साथ में हम अपने मुर्बर का जो नंत्र है उसको भी सक्री किया गया सभी का उप्योग करते हुए साक्ष संकलंग किया गया तो जो अभ्यूद इसमें प्रकास में आये जो जोरी करने में सम्नित थे एक शाम थिवारी जो हाकुर गंज के रहने पर रहने वाला है दूसरा आसीस दोताओं ये भी परीविकूद हाकुर गंज का ही रहने वाला है इंको खिरासत में लेकर पूस्ताच की गई तो इनके दोरा बतायों कि ये ऐसे ही मुहलों में भुंते रहते हैं जिस धर में इनको ताला बं दिखा उसमें ये चोरी का व्यास करते हैं दिव जैसा इनके दोरा बताया गया रिक इंकी पहली रटना है पूर उने श्याम की वारी एक चेंश्ची के मांद्यें में ग्रफडार हो चुका है क्तुषिते बाद इन के दारा बताए गया की चोरि इन्होंने ही की है और जो को की सामान है वो आसीस साइप है म Разाप साइप और मुहमेद इग्वाल के पास उनको भी क्रिब्दार किया गया इनके कपजे से सत अकश्र और कि मात 15,000 रुपए जो चोरी नों ने किया था उसमें से खर्च किया है प्राइटीजार रुपए और रगभद 9,000,000 रुपए के जेवर जो चोरी करके ले गए थे यो सभी बरामद है आपके सामने हैं